हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ chawal ke papad बनाने की रेसिपी। अक्सर हमारे घर में चावल बच जाते हैं तो हम यही सोचते हैं कि इनका क्या करें। तो बासी खाने से अच्छा है ना कि इनका एकदम टेस्टी सा पापड़ बनाया जाए, जिसे कि हम लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो पापड़ बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ी कटोरी चावल, जो कि बच गए थे। चावल आप कोई सा भी ले सकते हैं, जो भी आपके घर में इस्तेमाल होता है खाने के लिए, आप उस चावल से पापड़ बना सकते हैं। अगर चावल ना भी बचे हों तो आप ताज़े चावल बना के आप उनका पापड़ बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि बासी चावल का ही पापड़ बनाएंगे। तो क्या करना है, सबसे पहले ले लेना है यहाँ पे एक मिक्सी जार, और मिक्सी जार में हमें जो चावल बच गए थे इन्हें जो है ट्रांसफ़र कर देना है, क्योंकि यहाँ पे चावलों को करना है ग्राइंड, तो इसलिए इन्हें मिक्सी जार में डालें। और मिक्सी जार में डालने के बाद यहाँ पे क्या करना है, पानी ले लेना है। तो पानी यहाँ पे जितना हमने चावल लिए हैं उसका आधा पानी लेना है, यानी कि एक कटोरी हमने चावल लिए थे तो आधी कटोरी यहाँ पे पानी लेंगे और पानी डाल के इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे चावल ग्राइंड हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैं मिक्सी जार का ढक्कन हटाऊंगी और ये देखिए चावल ग्राइंड करने के बाद चावल की थिकनेस इतनी ही रहनी चाहिए। अगर आपको यहाँ पे चावल के दाने नज़र आ रहे हैं तो आप जो है दोबारा से इन्हें ग्राइंड कर सकते हैं। तो क्या करेंगे, इन्हें एक बड़े बर्तन में पलट लेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैं बना रही हूँ पापड़ और पापड़ में जब तक मसाले ना डालें तो तब तक उसका मज़ा ही नहीं आता। तो यहाँ पे देखिए एक बड़े बर्तन में मैंने जो पेस्ट है ना चावल का, इसे पलट लिया है। तो यहाँ पे आप चावल का जो लिक्विड है देख सकते हैं कि काफ़ी अभी गाढ़ा है, तो इसे अभी और पतला करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधी कटोरी के करीब पानी। तो पहले थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालें, अगर एक साथ ज़्यादा पानी डाल देंगे तो जो बैटर है वो गीला हो सकता है। और साथ में मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, और इसके साथ यहाँ पे ऐड करेंगे हम एक चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो ये जो हरा धनिया लिया है ना, मैंने सिर्फ पत्ते लिए हैं, डंठल नहीं लिए हैं। और स्वाद अनुसार यहाँ पे डालेंगे नमक। तो मैंने आधी चम्मच नमक लिया है, नमक ज़्यादा ना लें क्योंकि पापड़ में नमक कम ही अच्छा लगता है। यहाँ पे मसालों में मैंने सिर्फ कुटी हुई लाल मिर्च और धनिया पत्ता डाला है। आप चाहे तो यहाँ पे काली मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, जीरा, अजवाइन भी आप डाल सकते हैं। और उसके बाद इसे क्या करना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है, यानी कि एक अच्छा सा घोल बना लेना है, यानी कि इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए जो बैटर है कितना पतला बना है, इतना ही जो है बैटर को पतला करना है, ना ही ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला करना है। आप देख सकते हैं जिस तरीके से डोसा का बैटर बनाते हैं सेम वैसे ही। तो बस इसे एक तरफ रख लेंगे और दूसरी तरफ यहाँ पे मैंने प्लास्टिक लिया है। तो आपके घर पे जो भी प्लास्टिक हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और प्लास्टिक के ऊपर हल्का सा तेल लगा लेना है ताकि जो पापड़ है वो चिपके ना।
तो क्या करेंगे, यहाँ पे चावल का एक चम्मच बैटर लेंगे और प्लास्टिक के ऊपर डालेंगे और उसके बाद चम्मच से पापड़ को थोड़ा सा ना फैला देंगे। तो जितना बड़े आप पापड़ बनाना चाहते हैं आप उस हिसाब से बैटर ले सकते हैं। तो मैं जो पापड़ हैं वो छोटे बना रही हूँ, नॉर्मल साइज़, चिप्स से बस थोड़े से बड़े, ज़्यादा बड़े नहीं। अभी ये इतना साइज़ दिख भी रहे हैं, अभी जब ये सूखेंगे ना तो ये और ज़्यादा ना छोटे हो जाएंगे। इसलिए पापड़ का जो साइज़ है आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े आप रख सकते हैं। और पापड़ जब भी बनाएं तो इन्हें धूप में ज़रूर सुखाएं, क्योंकि धूप में ये बहुत जल्दी सूख जाते हैं और बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो पापड़ सूखने में कम से कम एक दिन लग ही जाता है, अगर तेज़ धूप हो, अगर कम धूप आती है तो दो दिन लग जाते हैं। तो इसी तरीके से बाकी सभी पापड़ बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी पापड़ को बना लिया है और छत पे इन्हें धूप में सुखाने के लिए रख दिया है। तो आप एक कटोरी चावल से कम से कम साठ से सत्तर पापड़ तो आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए पापड़ जो है सूख चुके थे। तो ये देखिए जो पापड़ का साइज़ है पहले से भी छोटा हो चुका है और जो पापड़ है ना वो बहुत ही ज़्यादा पतले बने हैं। आप इस तरीके से घर पे पापड़ बनाएंगे तो यकीन मानिए आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे और खाने में जो इनका टेस्ट है वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो फ्रेंड आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए इन्हें मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। तो कढ़ाई में जो तेल है वो पहले से ही गर्म था, क्योंकि मैं कुछ और बना रही थी और पापड़ भी सूख चुके थे, तो सोचा चलो पापड़ ही फ्राई कर लें। तो ये देखिए कितने अच्छे तरीके से जो पापड़ हैं वो फ्राई हो रहे हैं। तो मैं यहाँ पे बाकी सभी पापड़ इसी तरीके से फ्राई कर लूँगी। तो फ्रेंड इस होली पे ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए यहाँ पे जो पापड़ है दूसरी बार का वो भी फ्राई हो चुका है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सभी पापड़ को फ्राई कर लिया है। देखने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी लग रहे हैं। तो फ्रेंड आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।